Hi guys, welcome back to my cooking channel. तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ, क्योंकि कुछ दिनों से मैं ना अपने चैनल पर वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही हूँ। तो कुछ प्रॉब्लम चल रही थी घर पर, तो इस वजह से मैं ना वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी। तो बस आपसे मैं कंटिन्यू वीडियो अपलोड करूँगी फ्रेंड्स, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा मेरे चैनल को, क्योंकि आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है मुझे। तो चलिए देखते हैं आज क्या बनाऊँगी। तो आज मैं एक स्नैक्स बना रही हूँ। तो ये जो स्नैक्स है ना, बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनता है, जिसे हम कच्चे आलू से बनाएंगे। आप इसे बनाकर कई दिनों तक स्टोर भी करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन आलू ले लिए हैं, जिनको मैंने छील लिया है और पानी में ही डाल लिया है, क्योंकि पानी में डालने से काले नहीं पड़ेंगे, बाहर रखोगे तो काले पड़ जाएंगे। और आलू आप अपने स्नैक्स के हिसाब से लेंगे, मतलब कितने बनाने हैं आपको स्नैक्स, उस हिसाब से आप आलू ले लेंगे। छोटे पीस रखेंगे तो ये अच्छे से ग्राइंड हो जाएंगे, बड़े-बड़े पीस रहते हैं ना तो अच्छे से पीसने में नहीं आते हैं। आलू यहाँ पर कट गए हैं तो इनको एक बाउल में निकाल लेते हैं पानी में से। तो बस अब हमें इन्हें पीसना है, तो एक मिक्सी जार में हम इनको डाल देते हैं। अब इसमें पाँच छः लहसुन की कलियाँ और दो तीन हरी मिर्च कट कर कर डाल रही हूँ, जैसा तीखा खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग। अगर आप यहाँ प्याज और अदरक भी खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पर है ना करी पत्ते डाल रही हूँ, तो इनको मैं थोड़ा बारीक कट करके ही डालूंगी। आप करी पत्ते की जगह पुदीना या फिर हरा धनिया भी डाल सकते हैं, जो फ्लेवर आप खाना पसंद करते हैं आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर डाल दीजिए। अब इसको बिना पानी डाले हुए अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और ये आलू के पानी से अच्छे से पीस जाता है। और अगर ऐसा हो ना कि अगर पीसते टाइम में ये बड़े-बड़े आलू रह जाते हैं तो आप इसको छान लें, उसके बाद ही यूज़ करें, क्योंकि बड़े-बड़े आलू के टुकड़े हमें इस मिश्रण में नहीं चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बढ़िया से पीस गया है। अब इसमें हम कुछ मसाले डाल लेते हैं, जैसे हाफ टी स्पून अजवाइन, इसको हाथों से क्रश करके डालें तो इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। उसी के साथ कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून भुना जीरा पाउडर, टू टी स्पून तिल डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो हटा दें, लेकिन इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। स्वाद अनुसार नमक और कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी, हल्दी डालेंगे तो कलर बहुत बढ़िया आएगा। अब यहाँ स्नैक्स को कुरकुरा बनाने के लिए, मतलब क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं ऑयल। आप यहाँ पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी डालेंगे तो खस्ता बनेंगे और ऑयल डालेंगे तो क्रिस्पी बनेंगे। तो यहाँ पर मैंने फोर टेबल स्पून ऑयल लिया है। ये चम्मच थोड़ी बड़ी है तो इसमें टू टेबल स्पून आ रहा है, तो फोर टेबल स्पून ऑयल डाला है मैंने। बढ़िया से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस मिश्रण में। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप मैदा। आप मैदे की जगह आटा भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब मैदा नहीं पसंद करते तो आटा यूज़ कर लें। तो मैं यहाँ पर इक्वल क्वांटिटी में दोनों ही यूज़ करूँगी। तो इसका कोई फिक्स मेजरमेंट नहीं है, मतलब इसमें इतना आटा लगेगा या इतना मसाला लगेगा, क्योंकि यहाँ पर आलू के ऊपर डिपेंड करेगा कितना मॉइस्चर है उसमें, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आटा मैदा जो भी लोगे आप वही लगेगा। तो पहले तो मैंने एक कप मैदा ले लिया था, उसके बाद एक कप आटा लिया है। तो जैसे हम पूरी का आटा लगाते हैं ना, वैसा ही आटा लगाना है, मतलब एकदम टाइट नहीं लगाना है, मीडियम सॉफ्ट लगाना है थोड़ा सा। तो आप वीडियो में देख ही पा रहे होंगे कि मैं किस टाइप का आटा लगाया है मैंने। और आटा लगाने में पानी बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है, आलूओं के मॉइस्चर से ही आटा लगाना है। तो चलिए आटे को हम दस मिनट रेस्ट के लिए रख देते हैं। तो देखिए यहाँ पर दस मिनट हो गए हैं, इसको एक बार मसल लेते हैं और मीडियम साइज़ की लोइयाँ बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार लोइयाँ बना ली है इतने डो की। अब एक फ्लैट सरफेस ले लीजिए और उस पर आप एक लोई लेकर बेल लीजिए इसको।
तो ये स्नैक्स आपको जितना मोटा पतला बनाना है, आप उसके अकॉर्डिंग रोटी को बेल सकते हैं। मतलब उतनी मोटी, उतनी पतली रोटी आप इसको कर सकते हैं। तो यहाँ मैं पतले ही बना रही हूँ, ज़्यादा मोटे नहीं बना रही हूँ। तो उस हिसाब से मैंने रोटी बेल ली है। अगर आप थोड़े मोटे प्रेफर करते हो तो थोड़ी मोटी रोटी बेल लीजिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर रोटी बेल ली है। तो आप इस टाइप का जो काटने का आता है शकरपारे या नाइफ या पिज्जा कटर जो भी आप उससे काट लीजिए। तो पहले राइट साइड की कॉर्नर निकाल दीजिए और चाकू की सहायता से इस टाइप से निशान लगा लीजिए। तो एक एक इंच की दूरी पर निशान लगाइएगा तो शेप बहुत बढ़िया आएगी। या फिर आप उस हिसाब से लगा सकते हैं कि कितने बड़े आपको ये ट्रायंगल शेप चाहिए। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के मतलब छोटी साइज़ के ट्रायंगल शेप बनाए। मैंने एक रोटी के है ना स्क्वायर शेप बना लिए थे तो मेरी बेटी को ये पसंद नहीं आए थे तो मैंने सेकेंड रोटी आपको बताई है यहाँ पर बनाकर। तो बोले कुछ अलग शेप बनाओ तो मैंने ये ट्रायंगल शेप बना लिए इस टाइप से। nachos आते हैं ना, बस उसी टाइप के। तो ये चिपकते भी नहीं है। तो बस ऐसे बनाते हुए आप एक के ऊपर एक भी डाल दोगे ना तो जब फ्राई करोगे तो अपने आप ही छूट जाते हैं। मतलब चिपकेंगे नहीं, टेंशन मत लीजिएगा, इस टाइम पे नहीं चिपकेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे ही बना लिए हैं। और देखिए मैंने इधर तेल भी गर्म कर लिया है, एक डाल कर देखा था तो तेल अच्छा गर्म हो गया है। अभी जितने आ जाए तेल में आप उतने डाल दीजिए। तो देखिए आपको लग रहा है कि चिपक गए हैं, लेकिन ये जैसे जैसे फ्राई होते जाते हैं ना और अपने आप छूट जाते हैं ये। तो बस बढ़िया से उलटते पुलटते इनको फ्राई कर लीजिए। दो से तीन मिनट लगेंगे इनको मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने में। स्टार्टिंग में तो हाई फ्लेम रखिएगा, जब डालेंगे तब, और उसके बाद मीडियम फ्लेम कर दीजिएगा तो ये क्रिस्पी बनेंगे। अगर आपने हाई फ्लेम पर फ्राई किया इनको तो ये मतलब क्रिस्पी नहीं हो पाएँगे, कुरकुरे नहीं बनेंगे। तो पहले स्टार्टिंग में एक मिनट के लिए आप हाई फ्लेम कर लीजिए और उसके बाद मीडियम फ्लेम कर लीजिए। फिर जैसा कलर आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इनको फ्राई कर लीजिए। तो फ्रेंड्स है ना, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। आप इन्हें चाय के साथ या फिर छोटी मोटी भूख लगी हो तो आप इनको लेकर बैठ सकते हो। तो ये लीजिए दोस्तों, ये फ्राई हो गए हैं और इनका कलर आप देख सकते हैं, मैंने इस टाइप का कलर रखा है। और बबल्स आने बंद हो जाते हैं जब ये अच्छे से फ्राई हो जाते हैं तो ये क्रिस्पी और कुरकुरे हो गए हैं। तो कम से कम तीन मिनट लगे हैं मुझे इनको फ्राई करने में, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, दो तीन मिनट तो लगता ही किसी चीज़ को फ्राई करते हैं तो। तो देखिए इनका लुक भी कितना अच्छा आ रहा है और ये टेस्टी भी बने थे। तो बस इसी टाइप से मैं बाकी के जो बचे हुए हैं उनको फ्राई कर लूँगी। और इनकी खास बात ये है कि ऑयल भी ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करते हैं, मतलब ये सूखे सूखे रहते हैं। ऐसा होता है ना कि कुछ स्नैक्स ऑयल ज़्यादा पी लेते हैं फ्राई करते हैं तो ये बिल्कुल सूखे सूखे निकलते हैं और ऑयल भी वेस्ट नहीं होता है फ्राई करते हैं तो। जैसा डालोगे उससे हल्का फुल्का ही कम होगा। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, मैंने ये सारे स्नैक्स फ्राई कर लिए हैं। आप इन्हें स्नैक्स बोल सकते हो, nachos बोल सकते हो, जो मर्जी वो नाम दीजिए, बस खाने में टेस्टी लगते हैं ये। तो दोस्तों बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।